Hello everyone, welcome to our YouTube channel Target for IQ. मैं अनामिका डागर आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ मुस्लिम लॉ की सीरीज। अपने लास्ट लेक्चर में हमने सोर्सेज ऑफ मुस्लिम लॉ को कंप्लीट कर लिया था। अपने आज के लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Schools of Muslim Law को, मुस्लिम विधि की विचार पद्धतियों को। मुस्लिम विधि की विचार पद्धतियों को तीन भागों में बांटा गया है, सुन्नी संप्रदाय, शिया संप्रदाय और मोताजिला संप्रदाय। मैंने आपको अपने लास्ट लेक्चर में बताया था कि सुन्नी कौन थे। सुन्नी वो थे जो उत्तराधिकार को निर्वाचन के आधार पर प्राप्त करना चाहते थे, है ना। क्यों? क्योंकि पैगंबर मोहम्मद साहब का कोई भी पुत्र नहीं था, इसलिए उनकी मृत्यु के पश्चात जब उनकी मृत्यु हुई, उनका पर्दा हुआ सन 632 ईस्वी में, तो उनके उत्तराधिकार के लिए दो गुट बट गए। कौन कौन से गुट थे? एक गुट था जो कि उत्तराधिकार को किस रूप में मांग, मांग रहा था? वंशज के रूप में। वो चाहता था कि उत्तराधिकार किसको प्राप्त हो? उत्तराधिकार पैगंबर मोहम्मद साहब के वंशजों को प्राप्त हो। और वहां पर वंशज कौन थे? वंशज थे उनकी पुत्री के जो पति थे, मीन्स उनके दामाद, उनके लिए उत्तराधिकार की मांग की गई वंशज के आधार पर। और दूसरा गुट जो था वो किसकी मांग कर रहा था? वो निर्वाचन के आधार पर उत्तराधिकार की मांग कर रहा था। तो निर्वाचन के आधार पर जो उत्तराधिकार की मांग कर रहा था वो संप्रदाय सुन्नी कहलाया। और जो संप्रदाय किसके आधार पर? वंशज के आधार पर उत्तराधिकार की मांग कर रहा था, वो क्या कहलाया? वो शिया संप्रदाय कहलाया। ओके, क्लियर है? वंशज के आधार पर शिया संप्रदाय और निर्वाचन के आधार पर सुन्नी संप्रदाय। ओके, एक संप्रदाय है मोती मोताजिला, जो कि 19वीं शताब्दी के आसपास इसका उद्भव हुआ था और वर्तमान में इसके कोई अनुयायी खास नहीं है और ये कोई ज्यादा फेमस नहीं है। क्लियर है? अब सुन्नी संप्रदाय को चार भागों में बांटा गया है, इसे डिस्कस कर लेते हैं कौन कौन से संप्रदाय हैं। फर्स्ट है Hanafi, second Maliki, third Shafi'i, fourth Hanbali school. Okay, कितने स्कूल हैं सुन्नी संप्रदाय के अंतर्गत? सुन्नी संप्रदाय के अंतर्गत चार स्कूल हैं। सबसे पहले हम देखते हैं हनफी स्कूल को। जो हनफी स्कूल है वो किसने इसकी स्थापना की? क्वेश्चन आता है ना, क्वेश्चन कंपटीशन के एग्जाम में हमेशा ये क्वेश्चन आता है कि हनफी स्कूल जो था उसके संस्थापक कौन थे? तो हनफी स्कूल के संस्थापक कौन थे? अबू हनीफा। कौन थे? याद रखना है आपको ये कि हनफी स्कूल के संस्थापक अबू हनीफा थे। ठीक है, जो अबू हनीफा थे उन्होंने ही इस्तिहसन का सिद्धांत लागू किया था। उनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था 699 में, उनकी मृत्यु हुई थी सात सौ सड़सठ ईस्वी में। क्लियर है?
ओके, हनफी स्कूल के संस्थापक कौन थे? अबू हनीफा थे हनफी स्कूल के संस्थापक। फिर है सेकंड, सेकंड स्कूल का क्या नाम है? सेकंड स्कूल का नाम है मलिकी स्कूल, है ना। और मलिकी स्कूल के संस्थापक कौन थे? मलिकी स्कूल के संस्थापक थे अबू अब्दुल्ला मलिक इब्न अनस। क्या नाम था? अबू अब्दुल्ला मलिक इन इब्न अनस। और उनको क्या कहा जाता था? इन्हें इमाम मलिक के नाम से जाना जाता था। किस नाम से जाना जाता था? याद रखना है, इमाम मलिक के नाम से जाना जाता था मलिकी स्कूल के संस्थापक को। क्लियर है? और उनका जन्म हुआ था 713 ईस्वी में और मृत्यु हो गई थी सात सौ पिचानवे ईस्वी में। ओके, जो मुस्लिम विधि शास्त्र का मलिकी स्कूल है वो मदनी स्कूल के नाम से भी जाना जाता है। और इसके शिक्षा का प्रमुख केंद्र कौन सा था? मलिकी स्कूल के, मलिकी स्कूल के शिक्षा का प्रमुख केंद्र था मदीना। क्लियर है? ओके, इसके बाद आता है थर्ड स्कूल सुन्नी संप्रदाय के अंतर्गत कौन सा है? ये है साफई स्कूल। कौन सा है? साफई। इसके संस्थापक कौन है? साफई स्कूल के संस्थापक है इमाम साफई। ठीक है, इनका नाम था, इनका नाम था मोहम्मद अस-सफी। क्या नाम था? मोहम्मद अस-सफी इनका नाम था। और इन्हें किस नाम से जाना जाता था? इमाम साफई के नाम से जाना जाता था। इनका जन्म हुआ था सात सौ सड़सठ ईस्वी में और इनकी मृत्यु हो गई थी आठ सौ बीस ईस्वी में। और जो ये साफई, जो ये इमाम साफई थे, ये क्या थे? ये जो मलिकी स्कूल के संस्थापक थे इमाम मलिक और हनफी स्कूल के जो संस्थापक थे अबू हनीफा, इन दोनों के शिष्य थे। क्लियर है? ठीक है, इन दोनों के शिष्य थे, थे ये। और ये क्या मानते थे? ये तर्क को ज्यादा मान्यता देते थे। क्लियर? इसके बाद है सुन्नी संप्रदाय का फोर्थ स्कूल जिसका नाम है हनबली। क्या नाम है? हनबली विचारधारा या हनबली स्कूल। इसके संस्थापक कौन थे? हनबली स्कूल के जो संस्थापक थे उनका नाम था इब्न हनबल। याद रखना है क्या नाम था? इब्न हनबल इनका नाम था। और ये परंपरावादी अधिक थे और न्यायवेत्ता कम थे। ओके, इनका जन्म हुआ था 780 ईस्वी में और इनकी मृत्यु हुई थी 855 ईस्वी में। आपको क्लियरली क्या याद रखना है? आपको ये बस ये याद रखना है कि जो मलिकी, सॉरी, जो सुन्नी संप्रदाय था उसमें चार स्कूल प्रचलित थे। कौन कौन से थे? हनफी संस्थापक अबू हनीफा, मलिकी संस्थापक इमाम मलिक, थर्ड साफई संस्थापक इमाम साफई, फोर्थ हनबली जिनका नाम था इमाम अबू अब्दुल्ला, या क्या किस नाम से जाना जाता था इन्हें? इब्न हनबल के नाम से जाना जाता था। क्लियर है?
इसके बाद देखते हैं हम सेकंड संप्रदाय, जो कौन सा है? सिया संप्रदाय, मीन्स वंशज के आधार पर संप्रदाय। ये तीन ये तीन स्कूल में डिवाइड किया गया है, असना, असारिया या इमामिया, जो कि अकबरी उसूली आते हैं इसके अंतर्गत। सेकंड है इस्माइलिया, जिसमें खोजा और बम्बई के भोरे आते हैं। और थर्ड है जेदिया। अब असना, असारिया या इमामिया कौन है? असना इस असारिया या इमामिया जो सिया शाखा थी, उसमें बारह इमाम के जो अनुयायी थे, बारह इमाम, अब फिर क्वेश्चन आ गया होगा कि इमाम कौन है। तो मैंने आपको लास्ट लेक्चर में ये भी बताया था कि जो सुन्नी संप्रदाय में से जो जो उत्तराधिकार जिसको प्राप्त हुआ वो क्या कहलाए? वो खलीफा कहलाए, है ना? और जो वंशज के आधार पर सिया संप्रदाय में से क्या प्राप्त हुआ, उत्तराधिकार प्राप्त हुआ, तो वो क्या कहलाए? वो इमाम कहलाए थे। ओके, तो अथना सारिया किसे कहा गया? अथना सारिया बारह इमामी शाखा के अनुयायियों को कहा गया। ठीक है जी, बारह इमाम हुए और बारह इमाम के जो अनुयायी थे, जो उन्हें फॉलो करते थे, उन्हें क्या कहा जाता था? उन्हें असना असारिया या फिर इमामिया कहा जाता था। एक बार इन बारह इमाम के नाम देख लीजिए। अथना असारिया सिया बारह इमाम के अनुयायी हैं और ये बारह इमाम अली और उनके वंशज हैं। कौन कौन है? अली और उनके वंशज। बारह इमामों के नाम है first Ali, second Hasan, third Hussain, fourth Ali Asghar Zainul Abidin, fifth Mohammad al Baqir, six Jafar as Sadiq, seven है मूसा उल काजिम, एट है अली उर रजा, नाइन मोहम्मद अत्तकी अल जवाद, सॉरी एट है अली अर रजा, फिर है नाइन है मोहम्मद अत्तकी, उसके बाद में टेन है अली अन नकी अल हादी, इलेवन अल हसनल और ट्वेल्व है मोहम्मद अल मुंतजर। मीन्स जो अली और उनके जो वंशज हैं वो क्या है? वो बारह इमाम हैं और उनके जो भी फॉलोवर हैं, उनके जो भी अनुयायी हैं, वो क्या कहलाए हैं? वो अथना असारिया या इमामिया विचार पद्धति या स्कूल के नाम से जाने जाते हैं। क्लियर है? याद रखना है कौन? अली और उनके वंशज बारह इमाम के जो अनुयायी हैं वो असना इसारिया या इमामिया कहलाते हैं। अब जो ये अकबरी हैं, है ना, इन्हें दो विचार पद्धतियों में फिर बांटा गया है कि अकबरी और उसूली। तो जो अकबरी थे वो सिया कट्टर परंपरावादी हैं और जो उसूली हैं वो कुरान के अर्थान्वयन में तर्क को पूरा स्थान देते हैं। ठीक है जी, याद रखना है अकबरी कौन है? वो कट्टर परंपरावादी हैं और जो उसूली हैं वो तर्क को स्थान देते हैं। इसके बाद आए इस्माइलिया।
अब इस्माइलिया स्कूल वाले कौन हैं? तो छठे इमाम ज़फ़र अस सादिक के दो पुत्र हुए, है ना? मैंने आपको बारह इमाम बताए ना भाई, तो उसमें से जो छठे इमाम थे ज़फ़र अस सादिक, उनके दो बेटे थे। एक का नाम था इस्माइल और दूसरे का नाम था मूसा उल काजिम। ठीक है, आपको मैंने सेवंथ नंबर पे बताया कि मूसा उल काजिम सातवें नंबर के इमाम हुए और उससे पहले छठे नंबर के कौन हुए? ज़फ़र उस अस सादिक। तो ज़फ़र अस सादिक के जो पुत्र थे, बड़े वाले पुत्र, उनका नाम इस्माइल था और वो उनकी मृत्यु अपने पिता की मृत्यु से पहले ही हो गई थी, है ना? तो इस्माइलिया सिया इस्माइल को अपना सातवां इमाम मानते थे। क्या मानते थे? उन्हें अपना सातवां इमाम मानते थे, बेशक कि उनकी मृत्यु हो गई थी। और मूसा उल काजिम और उनके पश्चातवर्ती वंशज को इमाम नहीं मानते थे। लेकिन इमाम कौन हुए थे? सातवें इमाम कौन हुए थे? मूसा उल काजिम हुए थे। लेकिन वो इस्माइल को ही अपना क्या मानते थे? इमाम मानते थे। और इन्हीं के जो फॉलोवर थे, इस्माइल के जो फॉलोवर थे, उन्हें इस्माइलिया कहा गया। ठीक है, क्लियर हो गया कि छठे इमाम जो थे उनके पुत्र थे इस्माइल, और इस्माइल के जो अनुयायी थे उन्हें क्या माना गया? उन्हें इस्माइलिया स्कूल के नाम से जाना गया है। क्लियर है? फिर इसके अंतर्गत आते हैं खोजा और बंबई के बोहरे। ओके, फिर इसके बाद में आया थर्ड स्कूल सिया संप्रदाय के अंतर्गत, जो क्या है? जैदिया है। अब जैदिया कौन है? चौथे इमाम अली असगर के पुत्र जैद जो थे वो इस विचार पद्धति के संस्थापक माने जाते हैं, है ना? जो चौथे इमाम थे वो कौन थे? चौथे इमाम का नाम बताया था ना मैंने अभी, अली असगर जैनल। उनके पुत्र का नाम जैद था और जैद को क्या माना जाता है? जैद को जैदिया विचार पद्धति का संस्थापक माना जाता है। और जैदिया विचार पद्धति की प्रमुख विशेषता यह है कि जो जैदिया विचार पद्धति के जो लोग हैं वो शिया और सुन्नी दोनों विचार पद्धतियों के सिद्धांतों को मानते हैं। भारत में जैदिया विचार पद्धति के अनुयायी नहीं है, फॉलोवर नहीं है। इस शाखा के अनुयायी अधिकांशतः यमन में पाए जाते हैं। ओके, क्लियर है? क्लियर हो गया ना? शिया संप्रदाय में तीन स्कूल कौन कौन से हैं, रिपीट कर लेते हैं। असना सारिया या इमामिया, जो कि बारह इमामों के अनुयायी हैं, फॉलोवर हैं, वो असना सारिया या इमाम इमामिया कहलाते हैं। इसमें अकबरी और उसूली आते हैं। सेकंड है इस्माइल इस्माइलिया, जो कौन है? जो छठे इमाम हुए, छठे इमाम के जो पुत्र थे इस्माइल, इनके जो अनुयायी हैं वो इस्माइलिया कहलाए। इसमें खोजा और बम्बई के भौरे आते हैं। फिर थर्ड आया जैदिया। जैदिया कौन है? चौथे जो इमाम हुए उनके पुत्र जैद को इस विचारधारा का संस्थापक माना जाता है और इनके जो भी अनुयायी थे वो जैदिया कहलाए। क्लियर है, है ना?
इसके बाद में लास्ट देख लेते हैं एक बार फिर से। मोताजिला मैंने पहले ही बता दिया, ये वर्तमान में ज़्यादा फ़ेमस नहीं है। नौवीं शताब्दी में इसका उद्भव हुआ था, ठीक है? और वर्तमान में इसके अनुयायी बहुत कम हैं। और अगर मोताजिला संप्रदाय के लोग होते हैं और उन्हें तलाक लेना होता है तो ये कंसेंट से तलाक लेंगे। कोर्ट की विदाउट कंसेंट के, कोर्ट की विदाउट कंसेंट के ये डाइवोर्स नहीं ले सकते हैं, ओके? और मोताजिला में एक से अधिक स्त्रियों से विवाह मान्य नहीं है। क्लियर है? मुस्लिम विधि के स्कूल क्लियर हो गए आपको? सिया संप्रदाय, सुन्नी संप्रदाय और मोताजिला, है ना? सुन्नी में हनफी, हनबल हनफी, मलिकी, साफई और हनबली, और सिया में असना सारे इमामिया, इस्माइलिया और जैदिया, और थर्ड मोताजिलिया। क्लियर है? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you so much.